One of my friend came to me and told this crazy thing. मेरा एक फ्रेंड जो photography कर रहा था किसी इवेंट में, उनके जो client है उसके गेस्ट उसके पास आते, तो उन्होंने उसको पूछा about photography charges, how much he charge, and उसके बाद उन्होंने पूछा कि उसका काम वो कहाँ पर देख सकते हैं। So he shared one his profile link, social media profile link, शायद से इंस्टा हो सकता है, and he told his charges, जो भी photography के चार्जेस उनकी requirement थी उनके हिसाब से उसने चार्जेस बताए। But in some time that guest got disappeared. जो उसने चार्जेस बताए थे वो भी प्रॉपर थे, जो उसने काम दिखाया था वो भी अच्छा था, बट स्टिल वो जो भी client था वो रुका नहीं। तो ऐसा क्यों हुआ? ऐसा क्यों होता है जनरली कि आप जो भी photography दिखाते हैं, जो जो भी काम आपने किया है वो आपने दिखाया है वो अच्छा है, जो भी आप चार्जेस बता रहे हो वो भी प्रॉपर है, एकदम ज़्यादा भी नहीं है एकदम कम भी नहीं है, बट स्टिल कोई भी client रुकता क्यों नहीं है? उसका रीज़न क्या है? इसके पहले मैंने दो video किए थे, उसमें मैंने बताया था, one is easy method to get photography assignment and second was about charges, कि हम लोग चार्जेस कैसे बता सकते हैं और किसी भी काम को किस तरह से ले सकते हैं और हमारा जो टारगेट है हम लोग कैसे अचीव कर सकते हैं। सो, वो दो video अगर आपने देखे नहीं है तो वो video ज़रूर देखें, क्योंकि जो आज का video है वो उसके पहले वाला एक स्टेप है। सो, हम लोग देखते हैं कि काफ़ी सारे photographers हैं, सब लोग अच्छा काम कर रहे हैं, वो भी photography कर रहे हैं, वो भी क्रिएटिव लाइटिंग कर रहे हैं, वो भी एक्स्ट्रा एफर्ट्स उसमें डाल रहे हैं photography करने के लिए। हंड्रेड परसेंट हम लोग देते हैं जब भी हम लोग photography कर रहे हैं। तो आप क्या अलग कर रहे हो या आप क्या अलग नहीं कर रहे हो कि client आपके पास क्यों नहीं आ रहा, या अगर client आपका काम देख रहा है, आपके चार्जेस सुन रहा है, फिर भी वो वहाँ पर आपके लिए नहीं रुकता, because you don't have anything unique. क्योंकि हम लोग काम बहुत ज़्यादा कर लेते हैं बट हमारे पास दिखाने के लिए कुछ अलग चीज़ नहीं है। So you have to basically create your own identity and your own unique identity, क्योंकि हम लोग एज ए Freelancer भी वर्क करें बट हमको एक brand बनाना बहुत कंपलसरी है। सो, आज का हमारा टॉपिक है basically creating your unique identity. तो बेसिकली हमको एग्जैक्टली करना क्या है उसके लिए, तो हम लोग सिर्फ तीन steps यहाँ पे फॉलो करने वाले हैं जिसको मैं बताने वाला हूँ। उसके पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि काफ़ी सारे photography content हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, काफ़ी सारे टॉपिक्स यहाँ पे हम लोग कवर करने वाले हैं, टेक्निकल भी और जनरली भी। टेक्निकली इज बेसिकली हम लोग कैमरा रिलेटेड बात करेंगे, सेटिंग्स के बारे में बात करेंगे। Other than camera and technical things, हमारे पास जो इंडस्ट्री में एक्सपीरियंस है, जो हमने एक्सपीरियंस किया है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। So you can get idea, क्योंकि हमने बहुत सारे मिस्टेक्स किए हैं तो वो उसके बारे में हम लोग थोड़ा बात करेंगे। सो, मैं चाहता हूँ कि आप लोग कम से कम मिस्टेक करें और ज़्यादा से ज़्यादा काम और अर्निंग करें। सो, आज का टॉपिक है क्रिएटिंग your own identity या फिर creating your own unique identity और brand. So here are three simple steps you need to follow. Step one is building your portfolio.
अब पोर्टफोलियो एग्जैक्टली क्या है? Portfolio is a collection of best work to showcase your skill, style and experience. More of it, it will be style, because that how you can get the recognition and you can create your own identity. तो यहाँ पे पोर्टफोलियो हम लोग कैसे बना सकते हैं? तो पोर्टफोलियो बनाने के लिए अलग-अलग तरीके हैं। So very first thing is you can create, uh, creatives, या फिर हम लोग जो ग्राफिक डिज़ाइन करते हैं तो जो भी आपका कंटेंट है, हमको कंटेंट को बेसिकली सोशल मीडिया पे डिस्प्ले करना है, बट हमको वो कंटेंट किस तरह से डिस्प्ले करना है वो आप डिसाइड कर सकते हो। सो फर्स्ट एग्जांपल इज़ हम लोग क्रिएटिव्स बना सकते हैं, जैसे हम लोग ग्राफिक यूज़ करके हम लोग एक डिज़ाइन बनाते हैं, so that is basically social media creatives. तो उस क्रिएटिव्स के साथ हम लोग अपना वर्क दिखा सकते हैं, जिसमें हम लोग हमारा फ़ोटोज़ भी डिस्प्ले कर सकते हैं विथ सम कंटेंट और कैप्शन, और you can put something in description. तो वहाँ पर आपको राइटिंग कंटेंट भी वहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी। तो जो भी आप डिस्प्ले कर रहे हो उसको हम लोग ऑडियंस के साथ कनेक्ट कर पाए। कोई भी अगर पर्टिकुलर एक स्टोरी है, अगर कोई भी इवेंट हो, फॉर एग्जांपल अगर वेडिंग इवेंट भी आप कर रहे हो या फिर बेबी शावर का भी इवेंट कर रहे हो, बट अगर उसके साथ कैप्शन हो, so audience can relate with that, they can connect with that thing. ये एक चीज़ है जिस तरह से आप आपका पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हो। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं इंस्टा प्रोफाइल बना रहा हूँ मेरी, तो इंस्टा प्रोफाइल में मैं ऐसे क्रिएटिव्स यूज़ कर सकता हूँ मेरा एक प्रोफाइल बिल्ड करने के लिए। सो, uh, हम लोग ने जैसे बात की थी कि portfolio is about, uh, showing your skills, style and experience, but यहाँ पे हम लोग ज़्यादा बात करेंगे स्टाइल के बारे में, क्योंकि स्किल्स और एक्सपीरियंस काफ़ी लोगों के पास हैं, but creating your own identity, creating your own style is something different, जिस पे आप बहुत ज़्यादा काम कर सकते हो और कहीं ना कहीं आपको स्टैंड आउट रहना पड़ेगा, बिकॉज काफ़ी सारे photographers हैं, काफ़ी सारे लोग अच्छे काम कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि कोई ख़राब काम कर रहा है, बट हमको उसमें स्टैंड आउट करने के लिए हमको एक अपना स्टाइल क्रिएट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। Second thing is we can create a reel of your photos. So basically that will be a slide show. Slide show पहले भी होते थे, but it was like kind of PPT या फिर हम लोग जैसे मूवी मेकर पे स्लाइड्स बना रहे हैं, but that same thing you can do in your short videos और रील्स। तो अगर मैं रील्स बना रहा हूँ तो reel will be a vertical video. So that vertical video I can share on Insta, I can share that on stories, I can share that on LinkedIn या फिर, uh, यूट्यूब शॉर्ट्स पे मैं उसको शेयर कर सकता हूँ। You can share it on WhatsApp status, and इस तरह से आप आपका पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हो। उसमें भी आपका एक एडिटिंग स्टाइल या फिर जो भी एक प्रेजेंट आप कर रहे हो, जैसे मैंने कहा कि हम लोग ग्राफिक में कंटेंट ऐड करते हैं, जैसे कैप्शन या कुछ राइटिंग पार्ट ऐड करते हैं, वही चीज़ आप रील में भी कर सकते हो। तो उसमें आपको जो रील में आप दिखा रहे हो, जो प्रेजेंट कर रहे हो, उसका तरीका थोड़ा अलग होना चाहिए, वो थोड़ा डिफरेंट होना चाहिए, आपका स्टाइल उसमें होना चाहिए, कहीं कर, कहीं ना कहीं वो चीज़ आपकी रिफ्लेक्ट होनी चाहिए, तब जाके वो अलग दिखेगा। बिकॉज, अ, अगर कोई भी वो वीडियो देख रहा है या वो रील देख रहा है, he should hold on that video to see everything.
तो उसके लिए आपको एक वहाँ पर अपना स्टाइल क्रिएट करना पड़ेगा। So in the reel format you can share your portfolio और your video. Third thing here will be, आप एक फ़ोटो बुक बना सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल आपको बहुत बड़ा फ़ोटो बुक बनाने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली हम लोग वेडिंग में जो वेडिंग का जो फ़ोटो बुक या उसका एल्बम का साइज़ है उतना हमको नहीं बनाना। हमको एक वर्टिकल पोर्टफोलियो या फिर एक वर्टिकल फ़ोटो बुक हम लोग बना सकते हैं जिसमें हमारा बेस्ट वर्क हो। तो जो हमने पोर्टफोलियो में देखा था, what is portfolio? Portfolio is a collection of your best work to showcase your skill, style and experience. तो it should be your best work. ऐसा नहीं है कि आपको सारे फ़ोटोज़ उसमें डाल देना है। कई सारे photographers मैंने देखा है वो लोग अपनी ड्राइव लिंक शेयर कर देते हैं, बट उसमें एक पूरे इवेंट के सारे फ़ोटोज़ होते हैं। client को सारे फ़ोटोज़ नहीं देखने। जब भी client आपको एज अ photographer सिलेक्ट करेगा तब सारे फ़ोटो देखने की ज़रूरत नहीं है। वो 200-300 फ़ोटो नहीं देखेगा, वो सेलेक्टिव 15 टू 20 फ़ोटोज़ ही देखेगा। So you have to create something like that कि आपका जो भी फ़ोटो बुक है उसमें आपके सेलेक्टिव अच्छे इवेंट्स के अच्छे फ़ोटोज़ होने चाहिए, ताकि वो लिमिटेड फ़ोटोज़ देख के आपका काम सेलेक्ट किया जाए। Fourth thing here will be कि you can create a PDF. So हम लोग पीडीएफ कैसे बना सकते हैं? तो बेसिकली हमको पावर पॉइंट में जाना है। पावर पॉइंट में हम लोग हमारे फ़ोटोज़ जो भी हैं उसको हम लोग इंपोर्ट कर सकते हैं। वहाँ पे हम लोग कॉपी पेस्ट कर लेंगे। बट वहाँ पर भी हमारे पास एक अगर कोई भी इवेंट मैं शेयर कर रहा हूँ, कोई भी एक वेडिंग शेयर कर रहा हूँ फॉर एग्जांपल, तो उस वेडिंग के ऑलमोस्ट 15 टू 20 फ़ोटोज़ उतने ही होने चाहिए, उससे ज़्यादा फ़ोटो नहीं होने चाहिए। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको बताऊँ कि हम लोग पीडीएफ कैसे क्रिएट कर सकते हैं, let me know in comments, तो हम लोग वो भी आपको बता देंगे। Now let's come to a bigger thing. अगर आपके पास अच्छा बजट है एंड आप अफोर्ड कर सकते हो तो my best suggestion will be that make your own website. अगर आपके पास उतना काम है दिखाने के लिए, आपने अपने 5 टू 6 वेडिंग्स या 10 वेडिंग्स आपने की हैं या फिर अपने 5 टू 10 इवेंट्स अगर किए हैं, तो वो चीज़ आप एक वेबसाइट पे डिस्प्ले कर सकते हो। Again website will be something unique, क्योंकि हम लोग जैसे इंस्टा प्रोफाइल बनाते हैं या फिर फेसबुक प्रोफाइल बनाते हैं या फिर यूट्यूब की प्रोफाइल बनाते हैं, तो वहाँ पर फॉर्मेट सब सेम होता है। तो अगर मैं 10 photographers का वर्क देखूंगा तो 10 photographers के सारे प्रोफाइल्स या फिर फॉर्मेट सेम होंगे। बट अगर मैं वेबसाइट बना रहा हूँ तो वेबसाइट में मेरी एक पर्टिकुलर डिज़ाइन होगी। वेबसाइट में मैं जो भी मेरा नाम होगा कंपनी का या छोटे फर्म का या फिर एज अ Freelancer मैं अगर काम कर रहा हूँ तो अगर मेरा भी नाम होगा तो उसमें एक काइंड ऑफ यूनिक मैं लोगो बना सकता हूँ। वो लोगो के जो कलर्स है उस कलर्स को मैं फॉलो करके मेरा एक वेबसाइट डिज़ाइन कर सकता हूँ, या जो भी अगर आप जिसको भी काम दे रहे हैं तो हम उस तरह से एक वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं। तो वेबसाइट देख के ही client को पता चलेगा कि he is one thing is he is professional, and second thing उसका एक स्टाइल पता चलता है कि how much work he has done, उसके सोचने की तरीका कैसा है, और काफ़ी सारी चीज़ें वो लोग देखते हैं जब भी हम लोग हम, हमारा पोर्टफोलियो उनको बताते हैं। So this are the different things how we can create our own portfolio with our own style. तो इसमें कहीं ना कहीं आपकी एक स्टाइल होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान में रखिए। इससे आपका जो भी काम आपको आ रहे हैं इसका मे बी आपको इससे ज़्यादा काम आ सकता है या फिर इससे आपको ज़्यादा अच्छे client मिल सकते हैं। सो, जो स्टाइल के बारे में बात कर रहा था मैं about while creating portfolio you have to you know maintain your style और क्रिएट योर स्टाइल समथिंग, कुछ यूनिक होना चाहिए अपने बारे में। तो ये मैं जो मैंने किया है वो मैं बताता हूँ basically. So this is photo magazine. तो हमने नॉर्मली देखा है कि हम लोग काफ़ी सारे फ़ोटो बुक्स देखते हैं जैसे वेडिंग के वगैरह है, बट मैंने यहाँ पे एक फ़ोटो मैगजीन क्रिएट किया हुआ है। सो काइंड ऑफ, uh, एक मैगजीन का लुक मैंने यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है। मैगजीन का लुक मैंने इसलिए किया क्योंकि मुझे मैगजीन बहुत ज़्यादा पसंद है और हम लोग भी अगर देखेंगे कि फॉर एग्जांपल अगर मैगजीन में मेरा फ़ोटो आ रहा है या फिर मैगजीन में मैं अपना फ़ोटो देख रहा हूँ मैगजीन फॉर्मेट में, तो वो थोड़ा अच्छा लगता है, उसका लुक एंड फील ओवरऑल अच्छा होता है। So this is kind of my style. तो मैंने इसको काइंड ऑफ एक मैगजीन कवर की तरह उसको डिज़ाइन किया हुआ है। इसके अंदर के भी पेजेस अगर आपने देखे तो वो भी स्लाइटली, तो इसके अगर अंदर के आप पेजेस देखोगे तो वो भी काफ़ी सारे डिफरेंट डिज़ाइंस के साथ है। वो भी अंदर मैंने जो बनाया है वो सारे मैगज़ीन लेआउट्स है। तो काफ़ी अलग-अलग मैंने मैगज़ीन लेआउट्स देखे हैं, उस मैगज़ीन लेआउट्स को रेफरेंस लेके मैंने उनके जो भी पोर्टफोलियो है वो मैंने डिज़ाइन किया हुआ है। और सिर्फ एक ही नहीं है, तो उसमें भी काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट मैगज़ीन्स यहाँ पर है और एक ही नहीं है, तो यहाँ पे काफ़ी सारे अलग-अलग मैगज़ीन्स है। सो फॉर एग्जांपल ये है प्री वेडिंग मैगज़ीन, इसके बाद यहाँ पर है न्यू बॉर्न मैगज़ीन। तो अगर आप कोई भी न्यू बॉर्न photography कर रहे हो तो उसके लिए आप इस तरह से पोर्टफोलियो या फिर मैगज़ीन बना सकते हो। So this is basically kind of creating my own portfolio. तो इसका मैं पीडीएफ या फिर जो सॉफ्ट कॉपी है वह वो मैं सोशल मीडिया पे अपलोड कर सकता हूँ। तो फ़िलहाल बट मुझे प्रिंट में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो मैंने ये प्रिंट्स निकाल के रखे हैं क्योंकि प्रिंट्स हमारे पास रखना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कोई client मेरे ऑफिस में या फिर मेरे स्टूडियो में विज़िट कर रहा हो तो I can show him this hard copies. Hard copies जो प्रिंट्स हम लोग देखते हैं उससे काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है जब भी हम लोग फ़ोटोज़ देख रहे हैं। So this is again for birthday event, this is for fashion. तो काइंड ऑफ फैशन मैगजीन हमने बनाया है। मैंने कुछ पोर्टफोलियो शूट्स किए थे, तो पोर्टफोलियो शूट्स में से जो बेस्ट, uh, जो कुछ फ़ोटोज़ थे, जो अच्छे मॉडल्स के फ़ोटोज़ थे, वो मैंने यहाँ पे इसमें प्रिंट करके रखे हैं। सो अगर किसी को photography की requirement होगी, जैसे पोर्टफोलियो बनाने की requirement होगी, तो, uh, they can see this magazine. Again this is for pre wedding and ये एक, uh, ये कमर्शियल के लिए है। So this is for, uh, some institute, एक, uh, जैसे This is for Montessori pre school. So Montessori एक स्कूल है, वहाँ पे उनकी requirement थी, तो मैंने तो उनको ये कंसेप्ट अच्छा लगा कि जैसे मैंने यहाँ पे मैगज़ीन क्रिएट किया हुआ है तो वो उनको अच्छा लगा, तो उन्होंने आ, उनको चाहिए था कि उनका जो भी कंटेंट है मैं उसको आ, किसी तरह एक मैगज़ीन के लुक में क्रिएट करूँ। सो ये भी आप देख सकते हो कि इसमें भी अगर इसमें photography भी मैंने जो की है वो है उसमें, और उसके अलावा उसके काफ़ी सारे कंटेंट भी है यहाँ पे। तो यहाँ पे काइंड ऑफ ये कमर्शियल पार्ट हुआ, तो इसमें कुछ पोर्ट्रेट फोटोग्राफीज़ भी है, कुछ उनके इंटीरियर शॉट्स भी है जो उनके मॉन्टेसरी स्कूल के हैं, और उसको मैंने एक बेटर वे में डिज़ाइन किया है, एक मैगज़ीन का लुक दिया है। So this is basically I am creating my own style to showcase my work in best possible way. तो इस तरह से आपको एक पोर्टफोलियो क्रिएट करना है। तो आप किसी भी तरह का पोर्टफोलियो, जैसे मैंने बताया कि जैसे आप क्रिएटिव्स, सोशल मीडिया क्रिएटिव्स बना रहे हो, या फिर आप रील्स बना रहे हो, या फिर आप कोई भी फ़ोटो बुक बना रहे हो, उसमें आपका स्टाइल होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होता है और एक क्रिएटिविटी का अंदाज़ा भी आता है client को कि ये कितना ज़्यादा एफर्ट्स उसमें डाल सकता है कि हमारे काम को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बनाने में। So this is why I am always telling कि आपका स्टाइल होना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसके अलावा ये मैगज़ीन्स है, तो मैंने इसी मैगज़ीन को हमारे एक सो इसी मैगज़ीन को मैंने हमारे एक जो हमारा नॉर्मली फ़ोटो बुक होता है उसमें मैंने कन्वर्ट किया। तो this is uh, जो इसका पैड है that is hard copy. So जो मैगज़ीन था उसका जो कवर था वो ज़्यादा थिक नहीं है, ये प्रॉपर हार्ड कवर है। सो जैसे हम लोग फ़ोटो बुक्स में देखते हैं, वेडिंग्स वेडिंग के एल्बम्स में देखते हैं, वो वैसा है। तो उसका आप एक वर्टिकल एल्बम भी क्रिएट कर सकते हो। वर्टिकल एल्बम में मेरा फॉर्मेट सेम है, उसमें भी अगर आप देखोगे तो काफ़ी सारे पेजेस हैं यहाँ पे। जो मैंने मैगज़ीन बनाया है उसी का लेआउट है, तो उसी लेआउट को मैंने एक फ़ोटो बुक में क्रिएट किया हुआ है। तो this way you can create your own portfolio with your own style and you can display your work. So now step two. Step two is basically giving little extra. मेरे पास कोई भी client आ रहा है जो मेरी photography सर्विसेज ले रहा है, राइट, तो हमको उनको कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा उसमें देनी है। सो हम लोग डायरेक्टली मैं ये नहीं कहूँगा कि हमको फ्री देना है। दैट स्मॉल थिंग्स या small charges you can add in to your main cost, जो भी मेन कोटेशन आप उसको उनको दे रहे हो वो चीज़ आप वहाँ पे ऐड कर सकते हो। बट उनको कोई भी चीज़ हम लोग एक्स्ट्रा दे सकते हैं, जैसे for example you can create your merchandise, जैसे कोई पर्टिकुलर एक मग या कप हो गया, कोई अगर जैसे काफ़ी सारे पर्सनलाइज गिफ्ट्स हैं उसमें से आप कुछ भी एक चीज़ दे सकते हो। पर्सनलाइज इसलिए क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल मैं मग दे रहा हूँ तो मग में मेरा लोगो या जो भी मेरा नाम है कंपनी का वो उसमें रहेगा एंड मैं उनको वो दूंगा। एंड मग इज़ बेसिकली कि जनरली लोग यूज़ करते हैं उसको।
तो वो चीज़ उनके पास रहेगी। सेकंड थिंग will be आप उनको एक बुक बना के दे सकते हो, फ़ोटो बुक बना के दे सकते हो, तो जिसमें उनके फ़ोटोज़ होंगे। अभी हम लोग ने जो पहले किया था, जो मैंने पोर्टफोलियो में बताया था, तो पोर्टफोलियो में हम लोग इन जनरल सबके लिए क्रिएट कर रहे हैं। अगर किसी की इंक्वायरी आए तो हम उनको वो काम बता सकते हैं, बट यहाँ पे हमको एक पर्टिकुलर client के लिए ही करना है वो। तो हम जो भी वो बुक बना रहे हैं तो उसमें उनके इवेंट के ही बेस्ट फ़ोटोज़ होंगे और वो उनको देना है। So he will remember you for long time. अगर नेक्स्ट टाइम कुछ ज़रूरत होगी तो वो आपको ही कॉल करेगा। और जब भी मैं कुछ ऐसी प्रिंट दे रहा हूँ तो वो प्रिंट वो लोग जनरली सबको बता सकते हैं। आजकल डिजिटल पे सब लोग देखते हैं, बट डिजिटल पे देखना और प्रिंटिंग देखना बहुत डिफरेंट पार्ट है। तो अगर मैं प्रिंट कुछ दे रहा हूँ तो he can share with his friends, with family, तो उससे आपका कनेक्शन भी ज़्यादा बढ़ेगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग वो चीज़ें देखेंगे, तो they can contact you, so you can get a new lead from that. उसके अलावा you can give a basic photo frame, कोई भी उनका एक अच्छा पोर्ट्रेट होगा वो उनको आप एक एनलार्ज करके दे सकते हो, तो वो वो उनके घर पे लगा सकते हैं। Even that is again a memorable thing you are giving. इन चीज़ों से बेसिकली क्या होगा कि जो भी client है वो आपको ध्यान में रखेगा, अगर नेक्स्ट टाइम कुछ requirement होगी तो वो आपको बताएगा। लेकिन हमको ये किसको देना है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लेकिन थोड़ा बड़ा हो जाता है क्योंकि जितने भी आपके क्लाइंट्स हैं आपको सबको नहीं देना है। जो भी client आपके लिए सूटेबल हो और जो भी client आप चाहते हो कि आपके पास long term के लिए रहे, हमको सिर्फ उन्हीं क्लाइंट्स को ये एक्स्ट्रा चीज़ें देनी है। So they will be in your contact, अगर कुछ भी हो तो वो आपको याद करेंगे फॉर एनी photography assignment. इसको मैं थोड़ा और क्लियर करके समझाता हूँ। यहाँ पे दो तरह के client होते हैं। यहाँ पे हम लोग एग्जांपल लेंगे wedding photography का, सो आपको थोड़ा और बेटर समझ में आए। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं कोई भी वेडिंग assignment ले रहा हूँ जिसका बजट है अराउंड फोर्टी टू सेवेंटी थाउजेंड, उसमें भी ऐसे client होते हैं कि जो किट किट करते रहेंगे, राइट। तो ये क्लाइंट्स हमारे नहीं हैं। हमको कौन से क्लाइंट्स को टारगेट करना है कि जो client फॉर एग्जांपल अगर कोई assignment हो तो जिसका बजट अराउंड वन लाख के ऊपर हो, एक दिन का बजट बोल रहा हूँ मैं। उसके बाद अगर दो तीन दिन का बजट, दो तीन दिन का अगर इवेंट हो तो उसका budget around two to two point five lakh हो। ऐसे बजट में जो client है हमको उनको ही ये एक्स्ट्रा चीज़ें देनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये समझ लो। हमको सबको नहीं देना क्योंकि सबको अगर हम लोग बांटते बैठे तो हमारे पास कुछ बचेगा नहीं। सो हमको उन्हीं client को एक काइंड ऑफ हम लोग एक स्पेशल ट्रीटमेंट दे सकते हैं जिनको, जो client हमको long term के लिए चाहिए। ये चीज़ आपको फॉलो करनी है, तो फिर वही क्लाइंट्स आपको मिलेंगे। तो जो भी स्मॉल बजट वाले क्लाइंट्स हैं वो अपने आप कम हो जाएंगे और आपका जो भी काम का जो पोर्टफोलियो है वो अपने आप एक अपर लेवल पे आ जाएगा। तो फिर उस तरह के client आपको भी मिलते जाएंगे एंड वो आपको long term के लिए मिलते रहेंगे। अगर इस तरह से आप लोग काम कर रहे हो तो आपको बेटर photography असाइनमेंट्स मिलते रहेंगे। अभी आता है हमारा step three, which is express your gratitude. So basically अगर मेरा कोई भी photography assignment कंप्लीट हो रहा हो तो उस टाइम जब भी मैं अपने फ़ोटोज़ डिलीवर करता हूँ, मेरे जो भी फ़ोटोज़ या वीडियोज़ की जो भी requirement होगी, आपका जो भी आ, काम हो वो कंप्लीट हो गया, उसके बाद में आपको एक ईमेल आप कर सकते हो या फिर एक आप व्हाट्सएप पे मैसेज भेज सकते हो, basically saying thank you to that client. क्योंकि आ, कोई भी अगर काम ख़त्म हो रहा हो तो वो किसी एक अच्छे नोट पे ख़त्म होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप अपने साइड से उनको एक thank you बोल रहे हो क्योंकि जो भी उनका एक बड़ा इवेंट है, या फिर फॉर एग्जांपल वेडिंग इवेंट हो, या फिर कोई भी बर्थडे का फर्स्ट फर्स्ट बर्थडे का फंक्शन हो, या कोई भी एक स्पेशल इवेंट हो जिसके लिए आप photography कर रहे थे, तो वो एक अच्छे इवेंट के लिए उन्होंने आपको एज अ photographer रखा, आप पे ट्रस्ट किया, आपसे अच्छा काम उनको मिला। तो ये सारी चीज़ें हम लोग एक thank you note के साथ कंप्लीट कर सकते हैं। उनको एक बेसिकली thank you note भेजना है कि आपने जो एज एज अ photographer हमको एक काम दिया आपका, और एक ट्रस्ट रख के आपको ट्रस्ट रख के उन्होंने आपको काम दिया है, तो इसके बारे में आपको एक जस्ट ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करना है। That is the best way to complete your work. इससे क्या होगा कि अभी काफ़ी सारे photographers हैं जो आ, सिर्फ काम ख़त्म करते हैं and that is over, payment लिया बात ख़त्म। ऐसा नहीं है, उनको एक बेटर वे में वो चीज़ हम कंप्लीट कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आप पहले तो स्टैंड आउट हो गए वो बात अलग, बट वो client आपको ध्यान में रखेगा इस चीज़ के लिए। Second thing is you have to send occasional greetings. और ग्रीटिंग का मतलब ऐसा नहीं है कि आपको ग्रीटिंग कार्ड भेज देना है। So basically you have to send one festive message, उनको विश करना है for any kind of festival, जो भी आप फेस्टिवल पे उनको भेज रहे हो, या फिर आप एक ईमेल बना सकते हो, या फिर आप एक क्रिएटिव बना सकते हो जिसको आप सेंड करोगे। तो जो मैंने स्टाइल की बात कही थी वो आपको हर जगह पे फॉलो करनी है, राइट। सो वो चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हो, बट इसका ड्यूरेशन जो है तो हमको हर दो दिन या चार दिन के जो फेस्टिवल्स आते हैं छोटे मोटे, वहाँ पे आपको विश नहीं करना। आपको कहाँ पे विश करना है और क्यों करना है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो फॉर एग्जांपल अगर आपने आपका photography, जैसे हम लोग एज अ फ्रेशर अगर लेंगे तो फॉर एग्जांपल अगर मैंने जैन ट्वेंटी फोर में photography मेरी स्टार्ट की, तो उसके बाद मैं उनको अगर फेस्टिवल में मुझे किसी फेस्टिवल में उनको विश करना है, उनको अगर ग्रीटिंग भेजना है तो मैं कभी भेजूँगा। So that will be Diwali. So उसमें ऑलमोस्ट टेन मंथ्स जा चुके हैं। तो जो भी टेन मंथ्स गए वहाँ पे आपने जो जो काम किए उसमें से आपका बेस्ट वर्क जो आपका रहेगा पोर्टफोलियो, वो आपको उनको वहाँ पे भेजना है। सो बेसिकली आप उनको सिर्फ ग्रीटिंग नहीं भेज रहे हो, आप जो भी आपने दस महीनों में आपने जो भी अब आ, काम किया है नया, उसका आप उनका एक अपडेट दे रहे हो। सो उनको दो, दो दोनों चीज़ें जा रही है, एक तो उनको ग्रीटिंग्स भी मिल रहे हैं एंड सेकंड थिंग उसी के टाइम वहाँ पर आपका पोर्टफोलियो भी देख सकते हैं जो कि अपडेटेड रहेगा। तो आपने अगर फाइव टू सिक्स मंथ्स में कोई और बेटर काम किया हो तो वो लोग वो भी दे सकते हैं। अगर उनके पास कुछ रिक्वायरमेंट होगी उसी काम में से तो वो आपको डायरेक्टली वापस कांटेक्ट कर सकते हैं। So that is one way to get connect with your client. और इस तरह से आप किसी भी client को long term के लिए रख सकते हो। सो ये तीन स्टेप आपको फॉलो करनी है और इस तरह से आप आपका एक यूनिक identity क्रिएट कर सकते हो। तो जब भी client आपको कोई काम दे रहा है, he should remember your things. So आज के लिए सिर्फ इतना ही, creating your own unique identity और brand. आपको ये सिर्फ तीन स्टेप फॉलो करने हैं। First is building your portfolio, second is giving something extra to the suitable clients only, सबको नहीं देना है, उतने ही क्लाइंट्स जिनको आप long term के लिए रखना चाहते हो, those who are paying you the best amount you deserve. And उसके अलावा third is expressing gratitude once your work is completed, ताकि client आपको हमेशा के लिए याद रख पाए, ताकि client आपको फॉर long term वो भी आपको याद रखे और he will come back to you when he has some photography requirements. And yeah that's it for today. आज के लिए सिर्फ इतना ही। एंड अगर आपको ये video अच्छा लगा हो, इसमें आपको कुछ नॉलेज मिला हो, तो do share this video with your friends, with your photography friends, and like this video and subscribe to our channel, ताकि और भी जो photography कंटेंट यहाँ पे आने वाला है, यहाँ जो भी टॉपिक्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं उसको आप देख पाए और उसको भी आप शेयर कर पाए अपने दोस्तों के साथ। So thank you so much for watching this video and take care.